दोस्तों, आपने तो आलू पालक और आलू मेथी की सब्जी बहुत ही खाई होगी। दोस्तों, क्या आपने aloo soya saag ki sabji खाया है? अगर नहीं खाया है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। इसको बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाने वाला हूँ ताकि आप एकदम बढ़िया स्टेप बाय स्टेप सीख के इस सब्जी को बना के ट्राई कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आता ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी आलू की। तो आलू हम यहाँ पर मीडियम साइज़ के लिए हैं दोस्तों। अगर आपको छोटे वाले अगर आलू मिल जाए ना तो बहुत बढ़िया दोस्तों सब्जी लगेगी। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के 500 ग्राम लिया हूँ और उसके बाद हम पानी ऐड कर देंगे। तो पानी हम इसलिए ऐड किए हैं, जब हम आलू को छीलेंगे ना तो आलू हमारे काले नहीं पड़ेंगे। तो आलू को हम छीलने की सहायता से सारे आलू को हम छील लेंगे और उसके बाद हम इस आलू को दो टुकड़े करेंगे, मतलब एक आलू को दो टुकड़े कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, क्योंकि ये मीडियम साइज के आलू हैं इस वजह से हम यहाँ पर टुकड़े कर रहे हैं। इसके बाद हम यहाँ पर soya saag लिए हैं दोस्तों। soya saag धनिया जैसे दिखती है, पर सोया जो साग होता है ना बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार होता है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी लिया हूँ और बहुत ही फ्रेश दोस्तों मैं soya saag लिया हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर मुलायम पार्ट soya saag के तोड़ लेंगे इस तरह, जैसे मैं तोड़ रहा हूँ ना वैसे। तोड़ने के बाद इसे एक बार अच्छे पानी से धो लीजिए और उसके बाद हम इसको चॉप कर लेंगे, मतलब soya saag को चॉप करके रख लेंगे। I hope आपको इतना समझा होगा। तो अब हम चलेंगे यहाँ पर aloo soya saag ki sabji बनाने के लिए। बहुत ही दोस्तों टेस्टी लगेगी, वीडियो में बने रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक पैन लिया हूँ और इसमें मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ऐड करूँगा एक बड़े चम्मच से। तो जब आपका ऑयल गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा। तो जीरा ऐड करने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे पांच लहसुन को मैं क्रश करके यहाँ पर ऐड किया हूँ दोस्तों। बहुत ही अच्छा सा दोस्तों स्ट्रॉन्ग सा फ्लेवर आएगा, तो ज़रूर आप यहाँ पर लहसुन का क्रश करके ऐड कीजिएगा। तो चम्मच की सहायता से हम इसको लहसुन को पका लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक प्याज बारीक चॉप करके यहाँ पर ऐड करेंगे और इसको भी हम सॉफ्ट कर लेंगे। तो चम्मच की सहायता से ये एक दो मिनट तक आपको इस तरह चलाते रहना है और हमारी यहाँ पर प्याज सॉफ्ट हो जाएगी। इसके बाद हम यहाँ पर आलू जो कट करके रखे थे उसको यहाँ पर ऐड करेंगे।
तो ऐड करने के बाद चम्मच की सहायता से इसको भी हमें अच्छे से मिक्स करना है और ऐसे दोस्तों हमें मिक्स करते ही इसको पकाना है दोस्तों। अगर आप थोड़ा सा नमक इसमें ऐड कर देंगे ना तो बहुत ही जल्दी दोस्तों हमारे आलू पक जाएंगे। तो इसको एक बार हम फिर से मिक्स कर देंगे क्योंकि हम यहाँ पर नमक ऐड किए हैं तो नमक सभी आलू में लगना चाहिए, इस वजह से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हमें यहाँ पर दो मिनट के लिए ढक दीजिए और दो मिनट के बाद हम आपको दिखाते हैं कि हमारे यहाँ पर आलू बहुत ही बढ़िया दोस्तों पक गए हैं। ये देखिए, तो थोड़ा सा मिक्स कर देंगे ताकि जो कढ़ाई में लगे हैं ना वो निकल जाए। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि हमारे यहाँ पर आलू पके हैं या नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, मैं कांटे वाला चम्मच से इसको प्रेस किया, ये देखिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों यहाँ पर पक के रेडी हुई हुआ है दोस्तों हमारा आलू। तो अब हम यहाँ पर सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम दोस्तों कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ ये दो मसाले ऐड करेंगे। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया दोस्तों यहाँ पर कलर आ गया है हमारे आलू में। और इसके बाद हम यहाँ पर एक टमाटर बारीक चॉप करके ऐड कर देंगे दोस्तों और अच्छी तरह से मिक्स करके टमाटर को भी पका लेंगे। तो दो मिनट का दोस्तों लगेगा यहाँ पर टमाटर को पकने में। और जब टमाटर अच्छे से पक जाए ना तब हम यहाँ पर दोस्तों ऐड करेंगे soya saag. तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इस तरह soya saag को चॉप किया हूँ और इसको इस तरह जैसे मैं ऐड ऐड कर रहा हूँ ना वैसे आपको ऐड करना है दोस्तों। तो चारों तरफ हम यहाँ पर सोया सॉस को ऐड कर देंगे और इसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दीजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे दोस्तों। बस आपको दोस्तों दो मिनट तक मिक्स करना, इससे ज़्यादा नहीं मिक्स करना, नहीं तो सोया जो साग है ना वो गायब हो जाएगा। इस वजह से ज़्यादा हमें इसको मिक्स नहीं करना है। और हमारी यहाँ पर सब्जी एकदम से रेडी हो गई है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया दोस्तों स्वादिष्ट हमारी यहाँ पर aloo soya saag ki sabji तैयार हो गई है। आप इसे रोटी और चावल के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया और टेस्टी लगेगा दोस्तों। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आएगी ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो आप सब्सक्राइब करके ही जाना, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।